हे गाइस, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Devendra Academy में। दोस्तों आज हम आपको लेकर आए हैं मध्यप्रदेश की जी मध्यप्रदेश की Gk इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि किसी भी कंपटीशन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, हमारा पहला क्वेश्चन है, मध्यप्रदेश कितने संभागों में विभाजित है? ऑप्शन ए है बारह, ऑप्शन बी है तेरह, ऑप्शन सी है चौदह, ऑप्शन डी है दस। तो इसका हमारा राइट आंसर है ऑप्शन डी दस। इसके बाद नेक्स्ट हमारा मध्यप्रदेश का राजकीय वृक्ष है। ऑप्शन ए है नीम का वृक्ष, ऑप्शन बी है बरगद का वृक्ष, ऑप्शन सी है पीपल का वृक्ष, ऑप्शन डी है नारियल का वृक्ष। तो इसका हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन बी बरगद का वृक्ष। इसके बाद नेक्स्ट हमारा अगला क्वेश्चन है, मध्यप्रदेश का राजकीय पशु है। ऑप्शन ए है सियार, ऑप्शन बी है गधा, ऑप्शन सी है हाथी, ऑप्शन डी है बारहसिंगा। तो इसका हमारा राइट आंसर है ऑप्शन डी बारहसिंगा। नेक्स्ट है हमारा मध्यप्रदेश का राजकीय दिवस है। ऑप्शन ए है एक नवंबर, ऑप्शन बी है एक दिसंबर, ऑप्शन सी है एक जून, ऑप्शन डी है दो जून। तो इसका हमारा राइट आंसर है ऑप्शन ए एक नवंबर। एक नवंबर को राजकीय दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है मध्यप्रदेश में लोकसभा सदस्यों की संख्या है। ऑप्शन ए है बीस, ऑप्शन बी है पच्चीस, ऑप्शन सी है उनतीस, ऑप्शन डी है तीस। तो इसका हमारा राइट आंसर है ऑप्शन सी उनतीस। नेक्स्ट हमारा मध्यप्रदेश में राज्यसभा सदस्यों की संख्या है। ऑप्शन ए है नौ, ऑप्शन बी ग्यारह, ऑप्शन सी है बारह, ऑप्शन डी है पंद्रह। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी ग्यारह। इसके बाद नेक्स्ट हमारा मध्यप्रदेश में विधानसभा मध्यप्रदेश में विधानसभा सदस्यों की संख्या है। ऑप्शन ए है दो सौ पंद्रह, ऑप्शन बी है दो सौ तीस, ऑप्शन सी है दो सौ पचास, ऑप्शन डी है तीन सौ पाँच। इसका हमारा राइट आंसर है ऑप्शन बी दो सौ तीस। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा अगला क्वेश्चन है, मध्यप्रदेश की राजधानी है। तो इसका ऑप्शन ए है इंदौर, ऑप्शन बी है भोपाल, ऑप्शन सी है जबलपुर, ऑप्शन डी है उज्जैन। इसका हमारा राइट आंसर है ऑप्शन बी भोपाल, जो कि मध्यप्रदेश की राजधानी है। इसके बाद नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन है, मध्यप्रदेश में विद्युत उत्पादन कब से प्रारंभ हुआ? ऑप्शन ए है उन्नीस सौ में, ऑप्शन बी है उन्नीस सौ पाँच में, ऑप्शन सी है उन्नीस सौ दस में, ऑप्शन डी है उन्नीस सौ चौदह में। इसका हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी उन्नीस सौ पाँच में विद्युत उत्पादन प्रारंभ हुआ था मध्यप्रदेश में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्यप्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? ऑप्शन ए है पहला, ऑप्शन बी है दूसरा, ऑप्शन सी है तीसरा, ऑप्शन डी है चौथा। तो इसका हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी दूसरा। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, विद्युत अनुसंधान केंद्र कहाँ है? विद्युत अनुसंधान केंद्र कहाँ है? ऑप्शन ए है जबलपुर में, ऑप्शन बी है भोपाल में, सी है विदिशा में, डी है इंदौर में। तो इसका हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी भोपाल में, जो कि हमारा मध्यप्रदेश की राजधानी है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, भारत में सबसे अधिक विश्वविद्यालय किस प्रदेश में है? तो ऑप्शन है हमारे, ऑप्शन ए है महाराष्ट्र में, ऑप्शन बी है उत्तर प्रदेश में, ऑप्शन सी है पंजाब में, ऑप्शन डी है राजस्थान में। इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक विश्वविद्यालय हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा, मध्यप्रदेश का सर्वाधिक पूर्ण साक्षर जिला कौन सा है? ऑप्शन ए है जबलपुर, ऑप्शन बी है विदिशा, ऑप्शन सी है इंदौर, ऑप्शन डी है रतलाम। इसका हमारा राइट आंसर है ऑप्शन सी है इंदौर, जो कि पूर्ण साक्षर जिला है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, मध्यप्रदेश के किस नगर से होकर कर्क रेखा गुजरती है? ऑप्शन ए है हमारा भोपाल, बी है जबलपुर, ऑप्शन सी है खंडवा, ऑप्शन डी है धार। तो इसका हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए भोपाल से होकर मध्यप्रदेश की कर्क रेखा गुजरती है। तो दोस्तों ये रहे हमारे gk के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, जो कि किसी भी कंपटीशन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आप इन्हें अच्छे से पढ़ लें ताकि आप किसी भी कंपटीशन एग्जाम को अच्छे से क्लियर कर सकें। धन्यवाद।